हेलो फ्रेंड्स, मैं sudha, मेरे किचन में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए स्वादिष्ट और खस्ता शकरपारे की recipe, जिसे हम लोग मीठे खुरमे भी कहते हैं। इसे आप लंबे समय तक स्टोर करके रख सकते हैं। recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फटाफट शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ मैंने दो बाउल मैदा लिया है, ये वेट में दो सौ ग्राम है। अब हम इसमें डालेंगे एक चौथाई छोटा चम्मच यानी दो पिंच के लमसम बेकिंग पाउडर। अगर आपके पास है तो आप इसमें डाल दीजिए, अगर नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं, बहुत ज़रूरी नहीं है इसे डालना। तो मैंने इसे छान लिया है, थोड़ा सा हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें मोयन लगाएंगे। तो यहाँ मैंने देसी घी लिया है जिसे मेल्ट कर लिया है। तो आप इस प्रकार से चम्मच से भी इसे मेजर करके डाल सकते हैं। आप चाहें तो देसी घी की जगह रिफाइंड ऑयल का भी मोयन लगा सकते हैं। तो ये पाँच चम्मच घी है, दो सौ ग्राम मैदे में पचास ग्राम देसी घी का मोयन लगेगा। तो ये ढाई बड़े चम्मच मैंने इसमें मोयन डाला है। आप चाहे तो देसी घी को बॉल से भी मेजर करके डाल सकते हैं। तो दो बॉल मैदे में वन फोर्थ बॉल के लमसम देसी घी का मोयन लगेगा। देसी घी को आप हमेशा मेल्ट करके ही उसका वेट करें या मेजर करें, नहीं तो फिर उसकी क्वान्टिटी जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। जब आप इस प्रकार से इसे लड्डू बनाते हैं तो अच्छे से बाइंड हो जाता है। इसका मतलब है कि मोयन जो है बहुत ही अच्छे से लगा है। अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका टाइट डो लगाएंगे। तो जिस प्रकार से हम पूड़ियों के लिए आटा लगाते हैं थोड़ा सा टाइट, बस उसी प्रकार से हमें ये आटा लगाना है। जब भी आप देसी घी या वनस्पति घी का मोयन लगाएं, हमेशा गुनगुने पानी का ही यूज़ करें। तो फ्रेंड्स, ये आटा हमारा तैयार है। इतना आटा लगाने में वन फोर्थ बाउल यानी फिफ्टी एम एल के लमसम पानी लगाए। तो हम इसे गीले कॉटन के कपड़े से ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रख देंगे। तो इसे रखे हुए पंद्रह से बीस मिनट हो गए हैं। तो इसे मसल कर थोड़ा सा सॉफ्ट कर लेंगे। इसके बाद हम दो भाग कर लेंगे इसके, एक को हम साइड में रख देंगे, एक की हम लोई बनाएंगे। तो यहाँ हमें बड़ी बड़ी लोई बनानी है, तो इसलिए मैंने दो लोइयाँ बनाई। तो लोई को हमें इस प्रकार से बनाना है और इसे हम बेल लेंगे। तो ये जो रोटी हमें थोड़ी सी मोटी ही बेलनी है, बहुत पतला नहीं रखना है। तो इसमें हमें सूखा आटा या ऑयल कुछ भी नहीं लगाना है, बहुत ही ईजिली बेल जाती है। तो आप देख सकते हैं इसकी मोटाई, हमें इसे मोटा ही रखना है, तभी हमारे घर में जो है अच्छे से बनेंगे। तो इसकी साइड को हम थोड़ा सा कट करके निकाल देंगे और इसे इस प्रकार से हम कट कर लेंगे। अगर आपको छोटे पीस पसंद है तो आप इसके छोटे पीस भी कर सकते हैं, लेकिन हमें थोड़े से बड़े ही पसंद है तो मैं हमेशा बड़े पीस ही बनाती हूँ। देखने में भी ये बहुत ही सुंदर लगते हैं। तो मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो फ्रेंड्स, इसी प्रकार से जो हमारा बचा हुआ आटा है उसके भी हम ये खुरमे बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ये सारे खुरमे बनाकर तैयार कर लिए हैं। चलिए अब हम इन्हें फ्राई करते हैं। तो पहले हम ऑयल को चेक करेंगे। तो थोड़ा सा आटा डालेंगे तो इसमें थोड़े से बबल्स आ गए हैं, बस इतना ही ऑयल हमें गर्म करना है। तो ये खुरमे जो हम इसमें डालेंगे, तो जितना ऑयल होगा उतने ही हम इसमें खुरमे डालेंगे। फ्लेम को मैंने लो रखा है। तो हाफ खुरमे मैंने डाल दिए हैं। अब इन्हें इसी प्रकार से पकने देंगे। एक से डेढ़ मिनट के बाद हम इन्हें हल्के हाथों से चला देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है, नहीं तो ये फिर टूटने लगेंगे। और इसी प्रकार से पकने देंगे और इसे बीच बीच में हम चलाते रहेंगे। अगर टाइम कम है तो खुरमे बनाते समय ही इन्हें साथ में फ्राई करते चले, या ज़्यादा ऑयल डालकर भी इन्हें फ्राई कर सकते हैं। लेकिन होगा क्या, कि जब ज़्यादा ऑयल डालते हैं और बाद में ऑयल बच जाता है, हम जब उसे दोबारा फिर से यूज़ करते हैं तो वो ऑयल जो है हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं माना जाता है। तो फ्रेंड्स इन्हें हम लो फ्लेम पर इसी प्रकार से चलाते हुए फ्राई कर लेंगे जब तक ये लाइट गोल्डन कलर के नहीं हो जाते। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये खुरमे जो है लाइट गोल्डन कलर के हो गए हैं। दस मिनट लगे इन्हें मुझे फ्राई करने में, तो इन्हें मैं निकाल लेती हूँ। फ्लेम को मैंने लो ही रखा था क्योंकि ये खुरमे थोड़े से मोटे होते हैं, इसीलिए इन्हें हमें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना होता है। सारे खुरमे निकालने के बाद फ्लेम को हम एक मिनट के लिए ऑफ कर देंगे और फिर से आटा डालकर चेक करेंगे तो इसमें हल्के से बबल्स आ रहे हैं और ये खुरमे हम इसी में डालेंगे। तो इन्हें भी हम लो फ्लेम पर उसी प्रकार से लाइट गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे और बीच बीच में इस प्रकार से चलाते रहेंगे। तो इन्हें फ्राई करते हुए दस मिनट हो गए हैं और ये लाइट गोल्डन कलर के हो गए। मैं इन्हें भी निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स होता क्या है, जब हम तेज़ फ्लेम पे इन्हें फ्राई करते हैं तो ये ऊपर से तो पक जाते हैं लेकिन अंदर से नहीं पकते, इसलिए हमेशा इन्हें लो फ्लेम पर ही फ्राई करें। तो फ्रेंड्स यहाँ मैंने सारे खुरमे फ्राई कर लिए हैं, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे बने, बहुत ही खस्ता है। ये देखिए आपको इसकी लेयर दिख रही हो, ये बहुत ही अच्छे बने। आप चाहें इसे जैसे भी तोड़ें, ये देखिए, और ये अंदर से बहुत ही अच्छे से पके हैं। चलिए अब हम शुगर सिरप बनाते हैं। कढ़ाई मैंने रख दी, हम इसमें एक बाउल चीनी डालेंगे। ये वेट में दो सौ ग्राम है और हाफ बाउल से थोड़ा सा कम यानी अस्सी एम एल के लमसम मैंने इसमें पानी डाला है। फ्लेम को हम लो रखेंगे और इसे इसी प्रकार से चलाते रहेंगे जब तक चीनी इसकी मेल्ट नहीं हो जाती। तो अभी इसमें थोड़ी सी चीनी बाकी है तो इसे भी हम थोड़ा सा और पकाएंगे और फ्लेम को हमें लो ही रखना है। तो फ्रेंड्स चीनी जो इसकी अच्छे से मेल्ट हो गई है, हम एक बार चेक कर लेते हैं, थोड़ा सा हाथ में लेंगे और ठंडा करेंगे। तो आप देख सकते हैं एक तार इसमें अच्छे से और बारीक वाले तार काफ़ी बन रहे हैं। तो आपका शुगर सिरप तैयार है। और इसमें डालेंगे चार से पाँच इलायची का पाउडर, इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे ये फ्राई किए हुए खुरमे। सारे खुरमे डालने के बाद मीडियम फ्लेम पर हमें इन्हें इसी प्रकार से चलाते हुए कम से कम डेढ़ से दो मिनट पकाना है, जिससे शुगर सिरप जो है खुरमे के अंदर चला जाएगा और खुरमे अंदर से भी मीठे हो जाते हैं। तो मैंने इन्हें दो मिनट पका लिया। अब हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे, इसे नीचे उतार कर रख देंगे। इसके बाद हमें हल्के हाथों से इस प्रकार से इसे चलाते रहना है। शुगर सिरप को हमें इसी प्रकार से उठाना है और खुरमे के ऊपर डालना है। तो इससे क्या होगा, ये धीरे धीरे ड्राई हो जाएगा और शुगर सिरप आप देख सकते हैं काफ़ी कम हो गया है। आपको अगर शुगर सिरप की कोटिंग इस प्रकार से खुरमे के ऊपर करनी है तो आप यहाँ पे ये खुरमे एक एक करके उठा सकते हैं। लेकिन हम इसे जब चलाते रहते हैं ना तो इस प्रकार से ये थोड़े से ड्राई हो जाते हैं और इसकी जो शुगर सिरप की कोटिंग है वो थोड़ी सी वाइट हो जाती है, जिससे ये खुरमे देखने में बहुत ही सुंदर लगती है। तो मैं इन्हें प्लेट में निकाल लेती हूँ। फ्रेंड्स लास्ट में जो है चीनी इसकी बचती है तो उसका यूज़ आप हलवा बनाने में, लड्डू बनाने में या होली आ रहे हैं तो इसका यूज आप गुजिया बनाने में भी कर सकते हैं। ये देखिए एकदम बूरा जैसी चीनी होती है, सेम उसी तरह से ही बन गई है। तो फ्रेंड्स स्वादिष्ट और खस्ता शकरपारे हमारे बनकर तैयार हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे बने हैं। जरूर ट्राई कीजिएगा और अपने अनुभव हमसे शेयर कीजिएगा। recipe पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलती हूँ एक नई recipe के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।